आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ छठ पूजा स्पेशल ठकुआ की रेसिपी। तो ये मैदा का ठकुआ है, हमारे यहाँ इसे खजूर भी बोला जाता है। तो आपके यहाँ क्या बोलते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। ठकुआ जो है ना बहुत तरह से बनाया जाता है, गेहूँ के आटे से बनाया जाता है, मैदा से बनाया जाता है या फिर मैदा और सूजी को मिक्स करके भी बनाया जाता है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये ठकुआ देखने में लग रहा है, उतना ही खास्ता और क्रिस्पी खाने में लगता है और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो ये देखिए कितना बढ़िया ठकुआ बनके तैयार हुआ है। बनाना बहुत ही आसान है और इस ठकुए को हम बिना सांचे का बनाए हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया देखने में लग रहा है। तो चलिए देख लेते हैं ठकुआ कैसे बनाना है। तो ये देखिए एक कटोरी में मैं आधा कटोरी चीनी रखी हूँ। तो आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिएगा नापने के लिए, चीनी और मैदा को नाप के ही आप लीजिएगा। तो इस कटोरी से मैं दो कटोरी मैदा का यूज़ करूँगी, तो आधा कटोरी चीनी मैं ले ली। तो इस तरीके से नाप के थोड़ा सा कम मीठा हम मैदे का बना रहे हैं ठकुआ, तो थोड़ा सा कम मीठा बनाएंगे। जितना चीनी लिए हैं उतना ही पानी डाल देंगे। ये पानी जो है ना थोड़ा सा गुनगुना है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं लीजिएगा, थोड़ा सा गुनगुना पानी में चीनी डाल के और इसको ना साइड में रख दीजिएगा। तब तक चीनी घुल रहा है तब तक हम मैदा को छान के ले लेंगे। तो दो कप मैदा को मैं छान के ले ली, इसमें मैं थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दी और अब मैं दो चम्मच जितना डेसिकेटेड कोकोनट डाल दी। आप चाहे तो सूखा नारियल है ना तो उसको काट के आप डाल सकते हैं। और भी इसमें ड्राई फ्रूट डाला जाता है, जैसे छुहारा और नारियल, किशमिश, ये सब लोग डालते हैं, पर मैं इसमें सिर्फ डेसिकेटेड कोकोनट डाली हूँ। अब मेयोन के लिए आप घी ले सकते हैं या फिर वनस्पति ले सकते हैं या फिर तेल भी ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल। तो मैं घी को गर्म करके रखी हूँ और बहुत ज़्यादा घी गर्म नहीं है, थोड़ा सा गुनगुना है। तो इसमें मैं तीन चार छोटे चम्मच डाल दी और इसको मैं पहले अच्छे से मिला लेती हूँ। तो आपको इसमें इतना मेयोन डालना है कि ये जो है ना सूखा मैदा, ये जब आप मुट्ठी बनाएं तो आराम से मुट्ठी बन जाए। तो बस थोड़ा थोड़ा इसमें हम गुनगुना घी डालेंगे और अच्छे से मिलाते जाएंगे। अगर आप कटोरी से नाप के घी लेंगे ना तो एक चौथाई कप के जितना इसमें घी लगेगा। तो दो कटोरी मैदा में एक चौथाई कटोरी आप घी डाल सकते हैं गरम करके पघला हुआ घी। तो आपने देखा एक कटोरी भर के घी था, उसमें से मैं थोड़ा सा ही डाली हूँ और बाकी का साइड में कर दी। तो बस इतना ही आपको डालना है कि इस तरीके से जब आप मुट्ठी बांधें तो अच्छे से मुट्ठी बंधना चाहिए। बस इतना ही आपको इसमें घी या फिर तेल, रिफाइंड ऑयल कुछ भी डाल लीजिएगा, थोड़ा सा गुनगुना करके और बढ़िया से मिला लीजिएगा, अच्छे से मिलाएंगे। और अब हम इसमें ना चीनी जो पानी में डाल के रखे हुए हैं वो भी थोड़ा सा घुल गया है, मतलब पूरा हमें चीनी को गलाना नहीं है पानी में, थोड़ा सा चीनी जब पानी में घुल जाए एक बार अच्छे से मिला लीजिए। इसमें हल्का दाना भी रहना चाहिए, ऐसा नहीं है कि पूरा पानी हम शुगर सिरप बना लें, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा गल जाए इतना ही हमें चाहिए। तो अब हम ये जो पानी और चीनी का घोल है इसको इसमें डालेंगे मैदा में और बस इसको अच्छे से मिलाते जाएंगे। हमें मसल मसल के इसका डो नहीं बनाना है, बस इसमें हम ये जो चीनी का पानी है ना इसको डालते जाएंगे और हल्के हाथ से इसे हम वाइंड करते जाएंगे। बस ये जो सारा चीनी और पानी है ना ये सारा इसमें लग जाएगा, क्योंकि हमने नाप के लिया है तो ये सारा इसमें लग जाएगा। तो इसी तरीके से आप कोई कटोरी या कप, कोई गिलास भी सेट कर सकते हैं और इस तरीके से आप नाप के जब बनाएंगे ना तो ठकुआ बहुत ही बढ़िया बनता है। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा मैं इसमें ये चीनी का पानी डालते जा रही हूँ और अच्छे से मिलाते जा रही हूँ। ठकुआ बनाना बहुत ही आसान है, बस इसमें जो इंग्रेडिएंट्स डालते हैं ना उसको आपको माप के लेना है। अगर आप अच्छे माप से डालेंगे ना सारे इंग्रेडिएंट्स तो बहुत ही बढ़िया एकदम Parfect ठकुआ बन के तैयार होगा और बिल्कुल भी ठकुआ बिगड़ेगा नहीं, एकदम खास्ता कुरकुरी और बहुत ही बढ़िया सा कलर भी आएगा ठकुए का। तो ये देखिए थोड़ा-थोड़ा करते हुए सारा मैं चीनी का पानी डाल दी और इस तरीके से ये डो जैसा बना ली। तो मसलना नहीं है, मैं पहले ही आपको बता दी थी। बस सारा जो सूखा मैदा है इसमें चीनी का पानी डालते हुए हमें इकट्ठा कर लेना है। अब हम इसका ठकुआ बनाएंगे। तो इसे रेस्ट पे भी रखने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही आप इसमें चीनी का पानी मिला लें अच्छे से, उसके बाद ठकुआ बनाना शुरू कर दें। तो मेरे पास साँचा नहीं है तो इस तरीके से ये जो डाली आती है ना प्लास्टिक का जिसमें हम सब्जी रखते हैं, उसी को साफ़ कर लेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से हम ठकुआ बना लेंगे। तो आपको गोल शेप का बनाना हो तो गोल बना सकते हैं, लंबे शेप का बनाना हो तो लंबा बना सकते हैं, पर थोड़ा सा मोटा मोटा रखिएगा ठकुआ, क्योंकि एकदम पतला रख देंगे ना तो हो सकता है फ्राई करने टाइम में ये टूट जाए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खास्ता ये बन के तैयार होता है। तो इस तरीके से थोड़ा सा मोटा मोटा ही आप रखिएगा। तो बस इसी तरीके से आप बना सकते हैं। अगर ऐसा डाली नहीं है तो आप हथेली पे डाल के इस तरीके से थोड़ा सा चपटा करके भी सिंपल शेप में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया इसके ऊपर डिज़ाइन आया है। तो अगर आपके पास भी सांचा नहीं है ठकुआ बनाने का तो कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी चीज़ से आप इसके ऊपर डिज़ाइन दे सकते हैं। कोई डाली से डिज़ाइन दे दीजिए या फिर आप छन्नी से डिज़ाइन दे सकते हैं या फिर फॉक से डिज़ाइन दे सकते हैं, कांटे वाले चम्मच से, तो उससे आप डिज़ाइन दे सकते हैं। तो ये देखिए तेल गरम हो गया था, मैं पहले ही डाल दी थी तेल गरम होने के लिए। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, एकदम धुआंधार तेल को मीडियम गरम करेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम कम कर देंगे और एक एक करके ये जो ठकुआ बना के रखे हैं इसको हम डाल देंगे तेल में। गैस का फ्लेम एकदम कम करके ही आप इसको फ्राई करिएगा। पहली बार में थोड़ा सा तेल को आप मीडियम गरम कर लीजिए और सारा ठकुआ डाल लेने के बाद गैस का फ्लेम कम कर लीजिए और इसे कम गैस पर अच्छे से फ्राई होने दीजिए, तभी इसमें बढ़िया सा कलर आएगा, अंदर से अच्छे से ये पकेगा भी और बहुत ही खास्ता ठकुआ बनके तैयार होगा। ठकुआ को तेल में डालने के बाद एक दो मिनट के लिए इसको आप छोड़ दीजिए। दो मिनट बाद जब आपको लगे कि नीचे की साइड से हल्का हल्का इसके ऊपर कलर आने लगा है, फिर आप किसी चम्मच से या स्पैचुला से हल्के हाथ से इसे पलटिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आप फटाफट से इसमें स्पैचुला लगा देंगे और जल्दी जल्दी पलटने लगेंगे तो ये टूट के तेल में बिखर जाएगा, क्योंकि बहुत खास्ता है और एकदम बढ़िया से हम इसे फ्राई कर रहे हैं गैस का फ्लेम लो करके। तो हल्के हाथ से इसे पलट लेने के बाद अब हम फिर से दूसरी साइड से भी सिकने देते हैं। और एक बैच का ठकुआ को आपको फ्राई करने में कम से कम सात से आठ मिनट का या फिर दस मिनट का भी टाइम लग सकता है। डिपेंड करता है कि आप ठकुआ का साइज़ कितना बड़ा रखे हैं या फिर मोटा या पतला कितना रखे हैं, तो उस हिसाब से तो आठ से दस मिनट लग सकता है एक बैच का ठकुआ फ्राई होने में। तो ये देखिए दोनों साइड से मैं उलट पलट के और बहुत ही बढ़िया से इसके ऊपर कलर आने तक फ्राई कर ली। आप देख सकते हैं कितना सुंदर इसके ऊपर कलर आया है और एकदम बढ़िया से खास्ता ठकुआ बनके तैयार है। अंदर तक भी बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। मैं बाद में इसे आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो बस आपको इसी बात का ध्यान रखना है कि ठकुआ को जब आप तेल में डालें तो तेल का जो टेम्परेचर हो ना वो मीडियम हॉट रहे और जब ठकुआ सारा तेल में डाल ले उसके बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल कम करके इसे अच्छे से फ्राई करें। बढ़िया से जब फ्राई करिएगा तो बहुत ही खास्ता ठकुआ बनके तैयार होगा। और तेल ज़्यादा गर्म भी नहीं रहना चाहिए, एकदम धुआंधार तेल को गर्म करके जब ठकुआ रख लेंगे फ्राई करने के लिए तो उसके ऊपर जल्दी से कलर आ जाएगा और अंदर तक अच्छे से ये फ्राई नहीं होगा, अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो इसलिए आप ध्यान से इसे फ्राई करें और पेशेंस के साथ इसे फ्राई करें। तो ये देखिए सारा ठकुआ मैं फ्राई कर ली और आप देख सकते हैं कलर इसके ऊपर कितना सुंदर आया है और बहुत ही बढ़िया सा इसके ऊपर दरार भी आया है। तो ये जो क्रैक्स आपको दिख रहे हैं ना, इसी से पता चलता है कि ठकुआ जो है ना अंदर तक अच्छे से पका हुआ है और बहुत ही खास्ता है। तो ये जो ठकुआ के ऊपर क्रैक्स है ना, यही साइन है कि ये ठकुआ जो है ना बहुत बढ़िया अंदर तक फ्राई हुआ और एकदम खास्ता है। तो अब मैं इसे तोड़ के भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए।